नमस्कार दोस्तों, C.L CAREER ACADEMY के इस ऑनलाइन मंच पर आप सभी का स्वागत है। DAILY currentaffairs जो आपके लिए लेके आते हैं, बीच में क्लास में हुई तो उसको एक ही क्लास को दो क्लासों को एक दिन में किया था, लेकिन आज जो है 23 दिसंबर की करंट है हरियाणा। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है इसके अंदर, इंस्टीट्यूट ऑफ इमेजिंग टेक्नोलॉजी की स्थापना हरियाणा में कहाँ की जा रही है? क्या पूछा है? इंस्टीट्यूट ऑफ इमेजिंग टेक्नोलॉजी की स्थापना हरियाणा में कहाँ की जा रही है? चार ऑप्शन है आपके सामने, पिंजौर, बहादुरगढ़, गन्नौर और मानेसर। और इसका जो आंसर रहने वाला है वो कौन सा है? मानेसर है भाई, मानेसर में की जा रही है। मानेसर ऐसी जड़ में आता है, मानेसर में मारुति कंपनी है, ठीक है, एक मारुति कंपनी का प्लांट और लगे लगाया है हरियाणा में, खरखोदा में, सोनीपत के प्रधानमंत्री ने उसका उद्घाटन किया है। तो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा मानेसर। चलिए नेक्स्ट वाला, इसी की कुछ डिटेल देख लेते हैं अगर है तो इसमें। बिल्कुल, मानेसर को नगर निगम घोषित किया गया था भाई, नगर निगम बनाया गया। अब यहाँ पे क्या लिखा है? नगर निगम, ठीक है। और नगर निगम जो बनाया गया है वो देखिए उसमें तारीख दे रखी है, तारीख है 23 दिसंबर 2020, नगर निगम बनाया गया। अच्छा, अगर आपसे पूछ ले कि कौन से नंबर का, तो हरियाणा में 11वां है भाई, 11वां नगर निगम बनाया। 10 पहले से थे, 11वां मानेसर को बनाया गया। आप देखिए फ्लिपकार्ट एक कंपनी है, उसने अपना सबसे बड़ा आपूर्ति जो सेंटर है वो मानेसर में बनाएगी। दूसरा, मानेसर में एनएसजी, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड है, वो 1984 में बना था ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद। पूछ लिया जाए कि एनएसजी में जाने के दो तरीके होते हैं, यानी कि दो ग्रुप होता है, एसएजी, एसआरजी। क्या देखिए, स्पेशल एक्शन ग्रुप, इसके लिए आपका आर्मी से होना जरूरी है, और ये पैरामिलिट्री फोर्स हो सकती है, स्टेट पुलिस हो सकती है, ठीक है, उससे जा सकते हैं। एसआरजी स्पेशल रेंजर ग्रुप होता है, ये होता है स्पेशल एक्शन ग्रुप, इसमें आर्मी से होना जरूरी है, ब्लैक कैट कमांडो बोला जाता है, और इनकी जो ड्यूटी है वो लगाई जाती है वीवीआईपी ड्यूटी है, जो अति महत्वपूर्ण जो व्यक्ति है उनकी लगाई, जैसे संसद भवन है, मंत्री है कोई भी किसी भी स्टेट का है, या फिर कोई केंद्रीय मंत्री, उनकी सुरक्षा घेरे में लगाया जाता है एनएसजी। चलिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं भाई। हरियाणा के किस जिले में, हरियाणा के किस जिले में जंक्शन पर देश का पहला हाइड्रोजन गैस प्लांट लगाया जाएगा? क्या पूछा है भाई? हाइड्रोजन गैस प्लांट देश का पहला एक जंक्शन है, कौन सा है वो? जींद। कौन सा है? जींद जंक्शन पर देश का पहला हाइड्रोजन जो गैस प्लांट है वो लगाया जाएगा। अब देखिए आगे, 120 करोड़ की लागत से देश का पहला हाइड्रोजन जो प्लांट है वो आपका लगेगा जींद जंक्शन पर, बताया था अभी। खरखोदा में 900 एकड़ मैंने पहले भी बताया है, 800 एकड़ मारुति कार के लिए, 100 एकड़ बाइक के लिए अपना जो प्लांट लगा है उसका उद्घाटन देखो ये आ भी गया यहाँ पर 20 अगस्त 2022 को किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट फतेहाबाद जिले में लगेगा। अब दूसरा देखिए, यहां क्या पूछा गया था, जंक्शन पूछा गया था, जंक्शन। तो जींद जंक्शन मैंने बताया आपको क्या होता है। मान लीजिए यहां से ट्रेन आ रही है, ये पटरी है और यहां पर बीच में एक स्टेशन है और सीधी ट्रेन निकल जाती है तो ये स्टेशन ही रहेगा, जंक्शन नहीं है। इस दिशा में यहां से भी कोई दूसरी ट्रेन दूसरी दिशा में जाती हो तब ये क्या बन जाएगा, जंक्शन। जैसे नारनौल जंक्शन नहीं है, महेंद्रगढ़ जंक्शन नहीं है, रेवाड़ी जंक्शन है। क्या है, रेवाड़ी जंक्शन है। और हरियाणा का सबसे बड़ा जंक्शन है रेलवे जंक्शन, हरियाणा का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन वो रेवाड़ी है भाई, और रेवाड़ी एनडब्ल्यूआर में आता है, ठीक है। सबसे पहला रेलवे स्टेशन भी यही है। सबसे पहले ट्रेन भी 1873 में दिल्ली से रेवाड़ी के लिए चलाई गई थी। सबसे अधिक दिशाओं में ट्रेन भी यहीं से ही जाती है। चलिए नेक्स्ट वाला देखिए, हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? एक मामूली नोकझोंक के द्वारा परेशानियों को पार करके आखिर में क्या हुआ, हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी का अध्यक्ष बना दिया गया है। तो देखिए उसमें से आंसर क्या रहेगा आपका, पहले जसविंदर सिंह है, करमजीत सिंह, करमवीर सिंह और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर रहेगा वो है करमजीत सिंह, इसको बनाया गया है भाई, ठीक है। और जितने भी गुरुद्वारे और धार्मिक स्थल है सिखों के, उन सबका प्रबंधन ये कमेटी, क्योंकि पहले पंजाब की जो सिख गुरुद्वारा कमेटी थी वो ही पूरे भारत में संभालती थी, अब हरियाणा का अलग से बना दिया। और ये सब 2010 में हुड्डा की सरकार में हुआ था। पंजाबी को दूसरी भाषा, पंजाबी को हरियाणा की दूसरी राजभाषा का जो दर्जा है वो 2010 में दिया गया था हुड्डा सरकार में, इससे पहले तमिल थी। चलिए नेक्स्ट वाला, हरियाणा तलवारबाजी संघ का अध्यक्ष किसे बनाया? मनु कपिला और उपाध्यक्ष जितेंद्र जागलान। हरियाणा हैंडबॉल एसोसिएशन का अध्यक्ष, नया अध्यक्ष कौन है? लेफ्टिनेंट विक्रमजीत सिंह। और हरियाणा ओलंपिक संघ का अध्यक्ष आज ही बताया था मैंने यूट्यूब पर, संदीप सिंह है। ये हरियाणा में क्या है? खेल एवं युवा मंत्री है, खेल एवं युवा मंत्री है संदीप सिंह। कभी ये हॉकी के प्लेयर रहे हैं, इनके ऊपर एक फिल्म बनी थी सूरमा, इन्हीं के जीवन पर आधारित है। पेनल्टी कॉर्नर स्पेशलिस्ट हुआ करते थे संदीप सिंह टीम के अंदर। चलिए नेक्स्ट वाला।
हरियाणा सरकार ने वर्ष 2030 तक बागवानी क्षेत्र को कितने प्रतिशत करने का लक्ष्य रखा गया है? तो इसका आंसर आएगा 15 प्रतिशत। बागवानी जिसमें फल और सब्जियां आती हैं। अब इसके कुछ क्वेश्चन देखिए। बागवानी क्षेत्र को बढ़ाने, उसकी गुणवत्ता क्वालिटी में इजाफा करने, गुणवत्ता में सुधार, किसानों की आय को दोगुना करने के लिए 11 जो उत्कृष्टता केंद्र होता है ना, एक्सीलेंस सेंटर क्या होता है, उत्कृष्टता केंद्र 11 हरियाणा में स्थापित किए गए हैं। कितने? 11। मृदा स्वास्थ्य कार्ड और फसल क्लस्टर विकास कार्यक्रम में अच्छा काम करने के लिए हरियाणा को बताया था मैंने, हरियाणा स्कोच जो अवार्ड है वो दिया गया है। या देखिए, मुख्यमंत्री ने बागवानी फसल बीमा योजना की शुरुआत की थी 1 जनवरी 2021 से। ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बागवानी विश्वविद्यालय का नाम महाराणा प्रताप के नाम से, यह भी ध्यान रखना हरियाणा के अंदर। पांचवा क्वेश्चन क्या है, हरियाणा किस जिले में हाल ही में 50 साल पूरे किए? तो देखिए सभी जानते हैं, मैं आपको बता देता हूं एक बात, उसका आंसर तो रहेगा ये वाला, मैं आगे बता देता हूं, उसमें लिख भी रखा, मैं यहां भी बता देता हूं। 22 दिसंबर 1972 को हरियाणा में दो जिले एक साथ बने, भीम सोया, शॉर्टकट में बता रहा हूं, भीम सोया, भिवानी सोनीपत, चौधरी बंसीलाल की सरकार में। आगे इनकी डिटेल देखेंगे भाई जरा, ये देखिए 22 दिसंबर 1972 को हरियाणा में, क्योंकि हरियाणा बना उस समय कितने जिले थे? सात, छह थे, जींद को उसी दिन बनाया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तो सात हो गए थे हरियाणा बना उस समय। उसके बाद दो जिले एक साथ बनाए गए, वो यही है। कब? 22 दिसंबर 1972 को दो जिले एक साथ बने। भिवानी को निकाला महेंद्रगढ़ और हिसार से, और सोनीपत को निकाला रोहतक से अलग करके। तो क्या हुआ यहां पर, दो जिले में, उसमें कौन सा है, बंसीलाल के द्वारा भिवानी सोनीपत। सोनीपत में देखिए अगर बात करते एटलस साइकिल है उन्नीस सौ इक्यावन में, फिलहाल पिछले ईयर बंद हो गई थी कोविड में ये। और सोनीपत के गोहाना के गांव आमली में जो निवासी है विवेक मलिक, अमेरिका के मिसौरी राज्य में वित्त मंत्री बने हैं। एक मैंने सुरेंद्र चहल का बताया था जींद से, ऑस्ट्रेलिया में लगातार दूसरी बार पार्षद बनने वाले पहले भारतीय हैं। और इन्होंने क्या कर दिया देखिए, किसान का बेटा एक, और मिसौरी राज्य है अमेरिका में, एक वहां पर वित्त मंत्री बने, फाइनेंस मिनिस्टर अमेरिका में। आंवली गांव है गोहाना सोनीपत में आता है, वो अलग है। नाबार्ड बैंक बाजरे से तैयार होने वाले उत्पादों की ट्रेनिंग देगी कहां पर? तो सबसे पहले इसका आंसर रहेगा महेंद्रगढ़। अब यहां देखेंगे भाई, आंसर महेंद्रगढ़ है। हरियाणा में सबसे अधिक बाजरा, सबसे अधिक जो बाजरा है वो दो में होता है। अगर ऑप्शन में भिवानी महेंद्रगढ़ दोनों तो हम पहले भिवानी करेंगे फिर महेंद्रगढ़, ठीक है। अब देखिए इसकी डिटेल, इसमें क्या क्या बनेगा भाई। बाजरा हरियाणा में सबसे अधिक भिवानी और महेंद्रगढ़ में होता है, ठीक है भाई। नाबार्ड बाजरे से बनने वाले जो बिस्किट, मिठाई, चॉकलेट्स हैं, मुरमुरे हैं और भी कुछ हैं, वो बनाने के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर खोलेगी, किसमें? महेंद्रगढ़ जिले में। अच्छा, बाजरे का देखिए मोटे अनाजों में आता है तो बाजरा स्वास्थ्य के हिसाब से महत्वपूर्ण है, अच्छा रहता है खाना, महिलाओं में आयरन की कमी को दूर करता है, लीवर संबंधी जो समस्याएं होती हैं वो भी दूर होती है, इसमें फायदेमंद रहता है बाजरा। और बाजरा इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है, क्योंकि 2023 को भारत के कहने पर यूएन ने क्या कर दिया, मोटे अनाजों के लिए फिक्स कर दिया 2023, इसलिए इस प्रकार के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज के अनुसार हरियाणा के हर जिले में कोरोना से लड़ने के लिए कौन सी मशीन लगी हुई है? देखिए, एक टेस्टिंग होती थी आरटीपीसीआर, इसकी रिपोर्ट जाती थी पुणे मुंबई से आती थी, फिर अपने को देनी होती थी, वो 24 घंटे हो सकते हैं, दो दिन लग जाते थे। अब हर जिले में मशीन है ये। तो क्या कहा गया, जैसे कोरोना का वेरिएंट आ रहा है उसकी तैयारी के लिए अनिल विज ने कहा कि हम बिल्कुल तैयार हैं, ऐसी कोई दिक्कत हरियाणा में आने वाली नहीं है, स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी हैं, ये सभी जानते हैं। अब यहां देखिए, कोरोना से लड़ने के लिए जो भी केंद्र सरकार गाइडलाइन जारी करेगी हरियाणा उसको फॉलो करेगा, उस पर अमल करेगा, उसको लागू करेगा। अब की बार जो कोरोना का वेरिएंट है वो है बी एफ सेवन वेरिएंट है। कौन सा है? बी एफ जो सेरियन है सेवन, ये वेरिएंट है भाई। सुशासन दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम हरियाणा के किस जिले में आयोजित किया जाएगा? 25 दिसंबर को होता है सुशासन दिवस। तो चलिए इसका जो आंसर है वो रहेगा पंचकुला। बताया था ना सुशासन पुरस्कार की भी घोषणा की है। चलिए इसकी कुछ डिटेल देखिए। सुशासन दिवस 25 दिसंबर को मनाया जाता है। इसमें राज्य स्तरीय कार्यक्रम हरियाणा के विभागों के साथ, हरियाणा राज्य के विभाग जो है सात और पंद्रह जिला स्तरीय पुरस्कार दिए जाएंगे। यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो विभाग आते हैं, स्टेट लेवल पर जो विभाग आते हैं उनमें सात और जिला स्तर पर पंद्रह पुरस्कार दिए जाएंगे इसी दिन पच्चीस को। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान हरियाणा के कुछ सरकारी अस्पतालों में व सरकारी केंद्रों पर किस तारीख को चलाया जाएगा? नौ, दस और तेईस। इस तारीख को जो भी मातृत्व महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, उन सभी की जो जांच है वो बिल्कुल फ्री है। नौ, दस और तेईस। नौ दस, नौ तारीख को तो कैंप भी लगता है भाई, हर महीने की नौ तारीख को लगता है ना, हर महीने की नौ तारीख को कैंप लगता है। महिलाओं की जो भी गर्भवती महिलाओं की जो जांच होती है वो सब फ्री है सरकारी हॉस्पिटलों में।
लास्ट क्वेश्चन भी आज का दस, राई स्पोर्ट्स स्कूल के प्रिंसिपल निदेशक कौन है? तो ये आएगा कर्नल अशोक मोर, इनको बनाया गया है। अच्छा, ये थे, इनके ऊपर कुछ कार्रवाई चली थी तो इसमें कुछ समय के लिए इनको हटा दिया गया था, फिर दोबारा से बहाल किया गया है। कर्नल अशोक मोर राई स्पोर्ट्स स्कूल। अच्छा, ये बना था देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर में, राई एक जगह आती है सोनीपत में, भारत के सर्वश्रेष्ठ तीन स्पोर्ट्स स्कूलों में से नाम आता है राई का। तो ये आज के दस क्वेश्चन थे जो मैंने आपको करवाए हैं, कुछ स्ट्रेटेजी के भी हैं। तो लाइव आने के लिए आप सभी विद्यार्थियों का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।